Daily current news में अभी की खबर है, भारत का पहला यूनेस्को साहित्य शहर। हाल ही में केरल के Kozhikode को भारत के पहले यूनेस्को साहित्य का शहर के रूप में मान्यता देने की औपचारिक घोषणा की गई है। अब से हर साल तेईस जून को साहित्य का शहर दिवस के रूप में मनाया जाएगा। बता दें कि हर वर्ष छह श्रेणियों में Kozhikode को साहित्य का शहर पुरस्कार दिया जाएगा। इन श्रेणियों में व्यापक योगदान, महिला लेखक, युवा लेखक, बच्चों का साहित्य, Malayalam से अन्य भाषाओं में अनुवाद और इसके विपरीत शामिल हैं। गौरतलब है कि यह पुरस्कार वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव के दौरान प्रदान किए जाएंगे। वहीं अनाकुलम सांस्कृतिक केंद्र अब से साहित्य का शहर केंद्र होगा। चलिए अब जानते हैं Kozhikode के बारे में। Kozhikode, जिसे Calicut के नाम से भी जाना जाता है, यह केरल का एक शहर है जो एक समृद्ध ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व रखता है। इस जगह पर वास्को द गामा पहली बार उतरा था तथा जिसके बाद भारत और यूरोप के बीच ऐतिहासिक मसाला व्यापार के मार्ग खुले थे। बता दें कि यह शहर बेपोर बीच जैसे प्राचीन समुद्र तटों के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अब जानते हैं यूनेस्को के बारे में। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। यह शिक्षा, विज्ञान एवं संस्कृति के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से शांति स्थापित करने का प्रयास करती है। इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को की गई थी। यूनेस्को के जनरल कॉन्फ्रेंस का प्रथम सत्र वर्ष 1946 में नवंबर से दिसंबर के दौरान पेरिस में आयोजित किया गया था। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है एवं विश्व में इसके 50 से अधिक क्षेत्रीय कार्यालय हैं। विश्व की सांस्कृतिक और प्राकृतिक विरासत के बचाव एवं सुरक्षा के लिए यूनेस्को के कुछ महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संधियां। सांस्कृतिक अभिव्यक्ति की विविधता का संरक्षण एवं संवर्धन पर अभिसमय 2005, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए अभिसमय 2003, सांस्कृतिक विविधता पर सार्वभौमिक घोषणा 2001, अंतःजलीय सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण पर अभिसमय 2001, विश्व सांस्कृतिक और प्राकृतिक विरासत के संरक्षण पर अभिसमय 1972। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Kozhikode के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Kozhikode जिसे Calicut के नाम से भी जाना जाता है। दो, यह शहर बेपोर बीच जैसे प्राचीन समुद्र तटों के लिए प्रसिद्ध है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।